नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, हेलो, हाय, केम छो, very pleasant and warm evening guys. कैसे हो आप सभी लोग? मेरा नाम है शिवम गुप्ता और आप देख रहे हो engineers adda. गाइस आज हम बात करने जा रहे हैं थर्मोडायनेमिक्स की एक बहुत ही अहम टॉपिक की, जिसका नाम है Entropy. मैं इसके बारे में आज बताना चाहूँगा। Entropy एक ऐसी चीज़ है जिसको समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। हम लोगों को पता है the randomness of the energy, हम कुछ भी बोल लें, कुछ भी बातें कर लें कि जहाँ पर एनर्जी की रैंडमनेस दिखाई दे जाती है, जहाँ पर मॉलिक्यूल्स अपने सिमेट्री पे नहीं होते हैं, कुछ भी ऐसा बोलते हैं, वो Entropy होती है। ये तो किताबी ज्ञान है, हर किसी को पता है। आज मैं थोड़ी सी कोशिश करने वाला हूँ आप लोगों को Entropy के कॉन्सेप्ट को सिखाने की, राइट, कि Entropy एक्चुअली में है क्या, क्या होती है Entropy, किस तरीके से तुम उसको समझ सकते हो। मतलब हर जगह हम लोग बोलते हैं, जैसे कि एक एग्जांपल देता हूं, एक रूम है, उस रूम में दस लोग बैठे हुए हैं और दस लोग आपस में झगड़ा करने लग जाते हैं, और जैसे ही झगड़ा करने लग जाते हैं आप लोग बोलते हैं सिस्टम की Entropy या फिर इस कमरे की Entropy बढ़ गई है। कभी आप लोगों ने ऐसा वर्ड सुना है? इंग्लिश में हम लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। आप लोगों ने देखा होगा जब भी कभी आप लोग गुस्से में होते हो, आग बबूला होते हो, तो हम लोग क्या कहते हैं कि हमारी बॉडी से हीट निकलने लग जाती है, हीट रिलीज होती है। वो जो हीट रिलीज होती है Entropy बढ़ा देती है, राइट, समझ रहे हो, और आपकी एनर्जी कम होने लग जाती है। तो बेसिकली गाइज यहाँ पर मैं आप लोगों को सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में लेकर के जाना चाहूंगा, जहां से मैं Entropy के जन्म को दिखाऊंगा कि भाई Entropy का जन्म हो कैसे रहा है, तुम इसको देख कैसे रहो, राइट। गाइज जब भी कभी मैं सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स के बारे में बात करता हूं, आप सभी लोगों को पता है सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स जो है आप लोगों का, ये किसके बारे में बताता है? डायरेक्शन ऑफ एनर्जी के बारे में। ऑब्वियसली हम इसको क्या बोलते हैं, हम इसको एक दूसरे नाम से जानते हैं, that is qualitative law. हम इसको क्या बोलते हैं, that is qualitative law. अब ये जो क्वालिटेटिव लॉ है, इस क्वालिटेटिव लॉ कहने का मतलब क्या है कि ये जो सेकंड लॉ ऑफ एनर्जी है, sorry second law of thermodynamics है, ये एनर्जी या फिर ये जितना भी आप यहाँ पर एनर्जी या फिर वर्क देखते हो, हीट और वर्क, राइट, उसकी क्वालिटी के बारे में बात करता है, राइट। और अगर मैं अवेलेबल एनर्जी और अनअवेलेबल एनर्जी को दिखाऊं तो ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को यहीं से देखने के लिए मिलता है। मतलब आप लोगों को बताऊं अगर मैं क्वालिटी क्वालिटेटिव लॉ पर, तो यहाँ पर आप लोगों को दो तरीके की एनर्जी देखने के लिए मिलती है। एक एनर्जी होती है जैसे हम लोग क्या बोलते हैं, high grade energy, right, just like work, है ना, just like electrical work, shaft work, ये सारी चीज़ें क्या हैं, हाई ग्रेड एनर्जी होती हैं। और दूसरी एनर्जी क्या हो जाती है, low grade energy, just like heat, right. Heat क्यों लो ग्रेड एनर्जी है? क्योंकि आप इसको हंड्रेड परसेंट कन्वर्ट नहीं कर सकते आप दूसरी फॉर्म ऑफ एनर्जी पे, कुछ ना कुछ एनर्जी का लॉस होगा ही होगा, और वो सिर्फ और सिर्फ हीट से होता है। इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, इसलिए हम लोग लो ग्रेड एनर्जी बोलते हैं, क्योंकि इसका हंड्रेड परसेंट कन्वर्जन पॉसिबल नहीं है। आप इसको बोल सकते हो जो हाई ग्रेड एनर्जी है that is work, और जो आप लोगों की लो ग्रेड एनर्जी है that is your heat.
ठीक है, ओके। अब गाइस जैसे कि मैं वर्क के बारे में बात करूं, वर्क में हमने फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ा है कि work is 100% convert, convertible to another form of energy, right. कि जो वर्क है हमारा वो दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी पे जा सकता है, लेकिन हीट हमारा दूसरी फॉर्म ऑफ एनर्जी पर जाएगा लेकिन 100% नहीं जाएगा, मतलब कुछ ना कुछ लॉसेज होते हैं। तो गाइज अगर मैं यहाँ पर वर्क और हीट इन दोनों को आगे लेकर के चलूँ और मैं यहाँ पर वर्क और हीट को दिखाऊँ, अब फील करना थोड़ा सा जिस चीज़ को मैं बताना चाहता हूँ, राइट। वर्क और हीट इन दोनों को अगर मैं लेकर के चलूं तो वर्क और हीट में मैं बोल सकता हूं कि यहां पर आप लोगों को क्या मिलेगा, यहां पर आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट मिलता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, available energy, right, available energy. और अगर मैं हीट के बारे में बात करूं तो हीट में भी मैं बोलता हूं कि कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी इसकी अवेलेबल एनर्जी होती है। अवेलेबल एनर्जी कहने का मतलब वो एनर्जी जिससे आप काम करवा सको। आप समझ रहे हो कहने का मतलब क्या है, वो एनर्जी जिससे आप काम करवा सको। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं आप लोगों से बोलूं कि आ, मेरे पास सौ रुपए हैं, राइट, वो सौ रुपए का मैं कुछ सामान खरीद सकता हूं, बिल्कुल सही बात है, दैट इज अवेलेबल, 100% आप उसका यूज कर सकते हो। लेकिन अगर वही सामान को मैं वापस से बेचना चाहूँ तो क्या मुझे हंड्रेड रुपीज़ वापस मिलेंगे? नहीं मिलेंगे, उसकी वैल्यू घट जाएगी, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लॉसेज हो सकता है वो पुराना दिखने लग जाए, हो सकता है कुछ भी हो जाए, वो कुछ ना कुछ लॉसेज उसमें देखने मिलेंगे। तो अगर मैं अवेलेबल एनर्जी और यहाँ पर बात करूँ हीट पे, तो यहाँ पे भी कुछ ना कुछ अमाउंट होगा अवेलेबल। अब वो सामान जाएगा तो हंड्रेड रुपीज़ का नहीं जाएगा, लेकिन नाइन्टी का तो जाएगा। दस रुपये नहीं मिले, मतलब दस रुपये आपके क्या आपके पास अब अवेलेबल है नहीं है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, अनअवेलेबल एनर्जी, राइट। हम उसको क्या बोलते हैं, अनअवेलेबल एनर्जी। ये जो अनअवेलेबल एनर्जी है ये जितनी ज्यादा बढ़ती हुई जाएगी उतनी ज्यादा एंट्रोपी बढ़ेगी। एक्चुअली ये जो अनअवेलेबल एनर्जी है that is nothing but it is the loss of energy. और लॉस ऑफ एनर्जी पे भी एक्चुअली मैं बात करूं कि किस एनर्जी का लॉस हो रहा है, तो आप लोग बोल सकते हो दैट इज हीट का लॉस हो रहा है। और यही लॉस ऑफ एनर्जी और heat is nothing but it is entropy. मतलब कि जितना ज्यादा लॉस ऑफ एनर्जी होगा उतनी ज्यादा एंट्रोपी बढ़ेगी, जितनी ज्यादा अनअवेलेबल एनर्जी होगी उतनी ज्यादा एंट्रोपी बढ़ेगी। अब कोई स्टूडेंट मुझसे कह सकता है कि सर यहां पर अगर अनअवेलेबल एनर्जी नहीं है तो यहां पर एंट्रोपी क्या होगी, जीरो। अवेलेबल एनर्जी के साथ जो एनर्जी, एनर्जी नहीं लिखते, इसको लिखते हैं ऐसे लिखो, entropy associated with with high grade energy High grade energy is a big zero. मतलब ये जो आप लोगों की हाई ग्रेड एनर्जी के साथ जो आप लोगों की एंट्रोपी एसोसिएट होगी वो जीरो होगी। क्यों? हाई ग्रेड एनर्जी को आप 100% कन्वर्ट कर सकते हो अपने वर्क में। लॉस हुआ नहीं हुआ, जहां पर लॉस देखने के लिए मिल जाए वहां पर एंट्रोपी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। गर्मा गर्म चाय ले रहे हो, क्या गर्मा गर्म चाय से एंट्रोपी का लॉस हो सकता है? क्या हीट का लॉस हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। कहाँ होगा? एटमॉस्फेयर में हीट लॉस हो रही है, एंट्रोपी हो रही है। एंट्रोपी का जन्म ही उसी जगह पर होगा जहां पर तुम हीट लॉस को देख पाओगे। तुम बहुत ज्यादा गुस्से में हो, तुम्हारे बॉडी से अगर हीट निकल रही है, एंट्रोपी, समझ रहे हो? ये लाइट जल रही है, इससे हीट निकल रही है, एंट्रोपी। किसी भी जगह जहां पर हीट का लॉस हो रहा है, that is entropy. अब एंट्रोपी क्या है? रैंडमनेस ऑफ द एनर्जी. भाई जहां पर भी हीट जाएगी, अब जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लो अगर मैं तुमसे बोलूं कि आ, कहीं से भी हीट निकल के, अगर कहीं से हीट निकल रही है तो किसी जगह जाएगी, जहां पर हीट जाएगी वहां पर मॉलिक्यूल्स को गर्म लगेगा, भाई मॉलिक्यूल्स इधर उधर रैंडमनेस में भागने लग जाएंगे, बोलने लग जाते हैं एंट्रोपी बढ़ गई, एंट्रोपी बढ़ गई, एंट्रोपी बढ़ गई, मिरेकल मिरेकल मिरेकल, समझ रहा हो? क्योंकि हीट कहीं से लॉस हो रही है तो किसी के पास तो जाएगी, जहां जाएगी वहां के मॉलिक्यूल को रैंडमनेस में बढ़ा देगी। सिस्टम सराउंडिंग कहीं ना कहीं तो हीट रहेगी, कहीं ना कहीं से तो हीट आ रही है, जा रही है, राइट। लेकिन वो जाएगी कहां पर? लॉस पर। ये सिर्फ और सिर्फ एक लॉस है और कुछ नहीं। तो अगर कभी हम लोग कहते हैं कि एंट्रोपी बढ़ रही है, ये अच्छी बात है कि खराब बात है? ऑब्वियसली खराब बात है। Entropy of the universe can be constant और इट इज ऑलवेज इंक्रीजिंग. अच्छी बात है, खराब बात है? खराब बात है, समझ रहा हूं? लॉसेस हमेशा बढ़ते हुए जा रहे हैं, यूनिवर्स में लॉसेस तुम बढ़ाते हुए जा रहे हो। तभी कहा जाता है ग्लोबल वार्मिंग क्यों हो रही है? एंट्रोपी। जो आइसबर्ग से पिघल रहे हैं, क्यों पिघल रहे हैं? एंट्रोपी, हीट बढ़ रही है, लॉसेस बढ़ रहे हैं। I guess अब आपको एंट्रोपी का फील आ रहा होगा। गाइज मैं डेली आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ ऐसे ऐसे टॉपिक्स लेकर के आऊँगा जहां पर आप लोगों को बहुत अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट्स दूंगा। एक जो चीज़ें तुम किताब में नहीं पढ़ रहे हो ना, मैं उस चीज़ को यहाँ पर लेकर के आऊँगा, समझाऊंगा तुम्हें, तुम्हें फील दिलाऊंगा एक्चुअली में है क्या। अभी सेशन को कंप्लीट होने के बाद दो मिनट चार मिनट आंखें बंद करके बैठना और सोचना इस बारे में, क्या है एंट्रोपी, कहाँ कहाँ देख सकते हो एंट्रोपी। हर जगह तुम्हें एंट्रोपी दिखाई देगी। थर्मोडायनेमिक्स इज एवरीवेयर. दिल की धड़कनें बढ़ेंगी, बॉडी से पसीना आ रहा है, मतलब बॉडी गर्म हुई, एंट्रोपी। और एंट्रोपी को रोकने के लिए तुम्हारी बॉडी पसीने को लेकर आ रही है, तुम्हें कूल करने की कोशिश कर रही है। एंट्रोपी का लॉस नहीं, मतलब हीट का लॉस नहीं होना चाहिए, वरना एनर्जी का लॉस हो रहा है। और इन फॉर्म ऑफ किसी भी फॉर्म में एनर्जी का लॉस होगा तो तुम्हें कमजोरी फील होगी, वीकनेस फील होगी। तभी तुमने देखा है बहुत गर्मी में जब बहुत ज्यादा गर्मी होती है लोगों को चक्कर आ जाते हैं। क्यों? एनर्जी का लॉस हो गया ना भाई।
फील कर पाए? बस ये वाली चीज़ थी। तो गाइज अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोग मेरे साथ इसी तरीके से बढ़िया वाले कॉन्सेप्ट सीखना चाहते हो, और अभी तो मैंने सिर्फ एक टॉपिक लिया है, अगर पूरी मैकेनिकल सीखना चाहते हो, पूरी बढ़िया तरीके से तैयारी करना चाहते हो, then you can join my batch, right. अब बैच के बारे में बता देता हूँ क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको बैचेस के बारे में जानना होता है, जिसको नहीं जानना है उसके लिए यहाँ पर कॉन्सेप्ट ओवर हो चुका है, जिसको जानना है उसके लिए मैं बता देता हूँ, राइट। गाइज बैच में we have many batches for you all. GATE और इंजीनियरिंग सर्विसेज में जैसे ही आप जाते हो, यहाँ पर इंजीनियरिंग महापैक है। मैं कभी भी इन सारे बैचेस के बारे में क्यों नहीं बात करता, क्योंकि ईच एंड एवरीथिंग जो तुम यहाँ पर देख रहे हो वो सब का सब तुम्हें महापैक में मिल जाता है। अगर तुम सबकी प्राइस जोड़ोगे तो हो सकता है तीस पैंतीस हज़ार चालीस हज़ार आ जाए, लेकिन अगर मैं तुम्हें महापैक के बारे में बात करूँ तो ये जो तुम्हें महापैक दिख रहा है, इसमें जैसे ही तुम टच करोगे और टच करने के बाद इसको देखोगे तो तुम्हें पता चलेगा 1500 से ज़्यादा घंटे के तुम्हें लाइव आवर्स मिल रहे हैं। मतलब तुम सोचो कितनी ज़्यादा सेशंस है तुम्हारे पास, फाइव सिक्स एट फाइव तुम्हारे पास, मतलब पूरा का पूरा ये पड़ा हुआ है, वीडियोज़ हैं जिनको तुम देख सकते हो, और एक एक वीडियो कम से कम एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे का है। सोचो पाँच छः हज़ार घंटे से ज़्यादा का तो तुम्हारा कंटेंट इसमें पड़ा हुआ है। ई बुक्स है, सब कुछ तुम्हें मिल जाता है, टेक्निकल नॉन टेक्निकल मिल जाता है। कल मैं स्टूडेंट्स को देख रहा था, बोल रहे थे कि सर टेक्निकल तो अच्छा हो गया है, बहुत अच्छी बात है, टेक्निकल अच्छा हो गया है, और अच्छा करो उसे, और नॉन टेक्निकल के भी लगना है तो भी तुम्हें महापैक में सब कुछ मिल जाएगा। So just go and grab it, right. इसमें अगर आप लोगों को ये जो सिक्सटीन थाउजेंड का बैच दिख रहा है, अगर आप चाहते हैं कि ये बैच मुझे सबसे सस्ते में मिल जाए, उसके लिए आप लोग जा सकते हैं। यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप लोगों का Y one double six, that is your magical coupon code. आप इस मैजिकल कूपन कोड में जा करके इसको अप्लाई करेंगे और जैसे ही अप्लाई करेंगे ये बैच आपका थ्री सिक्स सेवन नाइन रुपीज़ का हो जाता है। इसमें जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो मैं लिख देता हूँ। सबसे पहले तो आपका मैजिकल कूपन कोड गाइज, इसी को ज़रूर यूज़ करना। अगर आप लोग मेरी गाइडेंस चाहते हो, अगर आप लोग मेरे साथ अपने मेंटरशिप को चाहते हो कि भाई शिवम सर मुझे मेंटर करें, राइट, एज अ मेंटर मैं शिवम सर को चूज़ करता हूँ, तो फिर वाई वन डबल सिक्स का यूज़ ज़रूर करना। दूसरी चीज़, टेक्निकल प्लस नॉन टेक्निकल अगर दोनों चीज़ें पढ़ना चाहते हो तो यहाँ पर आप लोग महापैक को ज़रूर यूज़ करना। तीसरी चीज़, आई नो प्राइसिंग बहुत कम है बट स्टिल और भी कम चाहते हो तो अड्डा 247 के ऐप को ज़रूर यूज़ करना है, क्योंकि ऐप में आप लोगों को कॉइन्स मिलेंगे और उन कॉइन्स की मदद से आप एक परसेंट का डिस्काउंट और ले सकते हो। So these were the things, right. जाओ जा करके खुद को इनरोल करो और बढ़िया वाली तैयारी शुरू कर दो। मिलेंगे गाइस फिर अपन नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय।